तो कैसे आप सब उम्हीत करते हैं कि आप और अपगा परिवार पूरेखिंट स्वस्थ होगा और आप पढ़ाई कर रहे होंगे चलते हैं आज से हम च्टार्ट कर रहा हैं गॉध। इस्टूमेंटि के बारे में सारे तरे केसे अपने लर्निंग इसको कही नहीं कहीं यूज़ और उसी में हम लोग माइक्रो इस erosion पहले देखते हैं ाीज पा dónde आदा मिट को आधिस्टेप बच्चों को शहां मेंदा है जैसे आप यहांपिर्णिक बच्चों को जोड़ां अधे बढ़ा बिनार्ट परइबारिवार ऊतनी सुक्स रधाय बढने लगती हैं आलग-अलग लोग काम करने लगते हैं क्यूंकि रूप थो आफसा देते हैं और यहां यहाँ सिस्टम में लगा दिये लगते हैं हम को कितना चाहि का 100 रूप प्रवायर को बढ़ा करना है तो आप इसके सहभागी हैं आप का भी नाम हमारे पास नोटल दा कि आपका ही support है तो आप यो ही हमारा support करते रहे हम आपके साथ लगातार बने रहेंगे यहां पर बात कर ले हमने app के बारे में अब चलते हैं हम लोग इसके introduction के बारे में पढ़ते हैं कि आखिरकार जो हमारा light microscope है या फिर basic microscope होता है उसके introduction में हम लोग क्या देखते हैं इसके बारे में बता रहा है और यह specially किसके लिए काम करता है यह किसी चीज को यानि किसी भी इसके बारे में बता रहा है यह system को किसी भी object को थोड़ा सा बढ़ा करके क्या किसी भी नमूने को किसी भी simple को हम क्या करते हैं किसी वस्तू के नमूने को अधिक सधिक बढ़ा करते आवर्धित कर देते हैं विजिटल माइक्रोइस्कोप आ गया है इसमें हमको आखों से देखना थोड़ा सा कम पड़ता है जो हम स्लाइड नीचे लगाते हैं हम बात करेंगा आगे जो स्लाइड लगाते हैं वह स्लाइड सही तरीके से विजूबल हो जाता है हमारे लेपटॉप या आईपैट्स यान आख हमारे कितने रिकॉर्ड करें कुछ टाइम के लिए हमको पता होगा कि यह हमने देखा था बट आप किसी सिस्टम में किसे आउप्रेटिन सिस्टम से देख रहे हैं वहां पे लंबे समय तक उस पूरे घटना को रिकॉर्ड कर सकते हैं और बाद में अपने स्टडी में ला सकते हैं वहेंशे जहां भें बोल रहा है कि हमारे निक्ड़ आई होती है यहां इसके इमेजजक को हम लोग तरीके से मेंगे करते हैं ठीक उसको देखते है अब इसका जो होता है वो बैस होता है हमारे अभेने माईक्रोश्कोप को करते हैं क्या करते हैं उसके पीशे रिजन है देखो वहां रहाना compound microscope वोलते हैं क्यों से भी डिबहीर, तीप ताइप ऐस तूल्स, रामेर का जानता है। और उसमें एक से ज्यादा लेंसेस काम करती हैं क्या करती है एक से ज्यादा लेंसेस काम करती है यह चीज आप ध्यान देना और उनको एक से ज्यादा लेंसेस को इस प्रकार डिजाइन किया जाता है कि वो किसी भी नमूने के किसी भी सिंपल्स को सही तरीके से मेगनिफाई कर करने के लिए और इनमें क्या होता है यहां पर हमारे पास यहां किया होगा पूरे सिस्टम को जिस उद्देश के लिएक हम लोग इसको डिजाइन कर रहे हैं ऊसमें hints होते हैं U S equipment a very simple स्ट Birambu sometimes या इस में एक सिंपल सा सिंगल लेंस लगा होता है सिंगल्लेंज का इस्ट्रूमेंट होता है और हैंड यहां हाथों से सही तरीके से इसको इस्टमाल कर सकते हैं और ऐसा देखा जाता है कि हमारे सचे as a photography हमारे पास क्या होगा फोटोग्राफिक लूप क्या हो खो टीक होती है यहां सिंपल सिंपल हमारे पास लगेSI resultados लिए इंग्लाज्डाजे यह घ्लार माईक्रोस्कॉप प्लेट ना होतीया ऊसको सही तरीकसे बीसिश्टिफाई करती हैं यह लाइन या रखना यानि बेसिक चीजे हैं अब देखो जो हमारा प्रेंसिपल है इसको पढ़ना पड़ता है यह बेसिक है प्रेंसिपल को ध्यान देना इसमें कुछ छोड़े ना आप से हमारे पास कहता है माइक्रोः इसकोड में यहाँ पर पिंद्द्ध अप्रास यहां से इक लाइन देखना है कि माइक्रोः कुव मिया बड़ा बदल देता क्या करता है small object को बड़ा object में बददेता है दिखाने के चोटे से सिस्टम को बड़ा दिखाने के लिए हमारा microscope काम करता है यहां पर light microscope will magnify on images यानि जितने भी image अप्ट लगभग 1500 टाइम्स increase कर देता है original size से यदि कोई भी original size जदी एक centimeter की है क्या एक centimeter एक mm की है तो उसकी original size से वो 1500 मतलब 1500 टाइम्स increase कर देगा यह हमारे light microscope का पहला conditions होता है तो आप इसके लिए तयार रहेंगे आप यहां से क्या करेंगे आप यहां से mcq कर लेंगे यह mcq बैयाता है और यहां से आप इसको आई अंपी भी कर लेंगे तो आई अंपी यहां से पूछा जा सकता है किसी भी multiple choice में कि जो हमारे light microscope microscope होता है यह light microscope किस तरीके से या कितने times हमारे systems को या नमूने को या फिर samples को ठीक या specimen को कितने time increase कर रहा है वह आप याद रखेंगे कि वह वन ताउजन फिफ्ट फिफ्ट हंडेड टाइमस इंक्रीज कर देता है वहीं बात करें अगले parts की अगला पार्ट हमारे पास कहता है light microscope के बाद हमारे पास हता है दस जार लाग दस लाग यानि दस लाग जो टाइमस है उतना इंक्रीज कर देगा यानि एक mm की कोई भी चीज है तो हम उसको दस लाग mm तक देख सकते हैं वह होती है electron microscope तो यहां से यह लाइन भी आप याद रखिएगा यहां से आइंप कर लीजिएगा क्योंकि यह भी आप से multiple choice sections में पूछे जा सकते हैं कभी आप CSR NIT की तयारी कर रहे हैं या फिर आप MSC के लिए किसी आप से लगातार वह पूछा जा सकता है कि दोनों से question आया भी है और आता भी है और ध्यान देना जो हमारा electron microscope होता है वह ज्यादा detailing होती है हमारे electron microscope की दोनों में काफी ज्यादा डिफरेंट देखने के लिए मिलता है ठीक यह तो हमने बेसिक चीजे होई अब यह चीज देखते हैं कि जैसे हम आगे बढ़ते हैं क्या जैसे हम आगे बढ़ते हैं वैसे वैसे आता है कि यहां से और जो सुछ मदर्शी होता हुआ से शालता से प्रकट कर सकते हैं और उसकी 16 पावर सोती है वह भी काफी एजी होती है और चोटे से यहां पर हम लोग काफी similarities से सारे-सारे शोब्जेक्ट होते हैं उसको अपरोच कर सकते हैं जितने भी हमारेस को होता है काफ़ी कम दूरी पे हम लोग उसको कम दूरी होती है लेकिन हम आखों से देख रहे हों नीचे हमारा क्या है सिस्टम लगा हुआ है हम उसको धेर सारे मेगनिफाइब करके उसके मेगनिफाइब करके हम नंबर आफ टाइम सुट के साइज को इनक्रीश करके ठीक तो वहां से बढ़ा लेते हो तो इसका मतलब यही है कि हम लोग इसमाल डेंसिटी से सारे डिस्टेंस से हम लोग पूरे पूरे अबजेक्ट को सही तरीके से अप्रोज कर पाते हैं और उनको सही तरीके से वहां से हम देख पाते हैं कि वो दूरी हमारे कैसे दो दूरी या फिर कभी-कभी क्या होता है आप देखो कभी-कभी हम हम लोग देखते हैं कैसे जो मारा maicroscope होता है उसके पूपर लाके देखने के लिए कोई बड़ा चीज पार्द मेगनीफाइफ कर को घटा इसको घटा ने इसको घटा किम चोटे जो में देख सकते हैं वह लाइट मैक्रोस्कोप करें जाष्ट अपोजिट पार्ट होता है यहाँ पर यहां पे जो वीविलेंट है जो थे इस पेसली हमारे पास जो हमारा लाइट मैक्रोस्कॉप या अधर कोई भी Micro Scope है उसमे इस पेशली उसकी विव्लिंद का बड़ा जो लाइट आ रही है उस लाइट के विव्लिंद का बड़ा ही important role है ठीक मतलब कहता है यहां पर विव्लिंद का कहने का मतलब है कि यहां पर पूरी पूरी जो लाइट माइक्रोस्कोप काम करती है या इलेक्टान माइक्रोस्कोप की बात कर रहा हूं लाइट माइक्रोस्कोप के अंदर जो लाइट इमीट हो रहे अंदर जा रही है ठीक एंसिडेंट लैट जो होती है उसकी विवलेंद कितनी है उस पर डिपेंड करता है कि जो हमारा सि जितना ज़्यादा लाइट जगा यहाद का विवर्दाइट कारण बकम होगा चेहां वोंगे यह उतने भी और उपजेक्ट वोगी उनसे हो छोटी होगी तो जितना ज्यादा हमारे पास क्या होगा हमारे पास बेवलेंद जितना छोटा होगा और डिफ्रेक्शन के बाद वस्तु जो होगी उतनी ही छोटी दिखाई देगी ठीक यह चीज आप ध्यान देना और जब हम लोग इसको सहितरिके से स्वाल करते हैं तो उतना ही बहतर पावर हमको सहितरिके से निकल के आता है यानि कभी भी आप लाइट माइक्रोस्कोप का यूज करेंगे तो ध्यान दीजेगा कि आपके पास लाइट आओ सकता स्यदिक ना हो यदि आओ सकता स्यदिक लाइट होगा तो हमारे पास जो बिबलेंट होगी लाइट की वो इंक्रीज कर आएगी यह चीजा ध्यान देज़ेगा जैसे इस लाइन में पूर रहा है यहां पे डिफ्रेक्शन के द्वारा हो रहा है तो हमारे पास जितने भी पावर होती है उनके लिए हमारा एक ही फंक्शन करता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं डिफ्रेक्शन बोलते हैं तो कभी आप से कोई पूछे कि भाईया बताओ कि जो हमारा विवलेंथ होता है माइक्रोइस्कोप के अंदर वो किस्त पर निर्भार होता है कौन सा लाइट का फंक्शन होते हैं वहां पे तो लाइट का एक ही परपार्डिज वहां पे रिकमेंट ह काम कर रहा है या फिर इसको कितना वेवलेंथ हमको चाहिए होता है तो कहता है कि यहोड़ व माइक्रो到底 है कि सब्सक्रांट है उसको घ्राइट माइक्रोऌस्कोप होता है किस डृत्के हैं उसके उनाजयीज तो आप बताएंगे एकि उसके अंदर इंदर लाइट यूज होती है जो दिस्त प्रकस कडप्ज हिर। उसको अम लोग क्या כरते यूज कर रहे होते यूज होती है जो उसकी यह上निम ओगे है कि पान सो नैनो मिर से लेकर सक ठिसकरिशली कि मिल जाती है तो पहली बात कि यहां पर लगबग लगबग जो light microscope हमारे पास होगा उसका जो विबलेंट होगा वो केवल 500 के आसपास होने चाहिए आप याद रखेंगे यह तरीके से याद रखेंगे इसके बारे में कोई चीज भूलेंगे और ध्यान देना क्या तुम्मार ऑबजिक्ट होता है यह उसके क्रेंगे वाले क्या उसे निकलने वाले जो वस्तू वस्तू को लगबग लगबग यानि जो भी हमारा वह वस्तू को लगबग लगबग क्या सकते हैं। नाम्हारी संपास नंहां की वोगा सचया यहां पर काफी समाल सब्सक्राइब में दुखाई यह ध्यान दीज़ेगा अब इतना ही आके देखें कि आखिरकार इसका यूज कहां पर तो हम देखते हैं कि इसलिए इनका जो प्योग होता है क्या इसका जो प्योग होता है वह सबसे चोटी जो कोशिकाएं होती है मतलब हमारे वर्डे की श्माल Definitely है हम लोगी चेंज के इंटर सेललर से को इसे कोई वह गया झाक, इस निकलियर्स हो रहा है यहां पर कि हमारे पास इसका जो यूज होता है तेक देरफ़ार वी यूजड विजवल यानि विजुलाइजड दो स्मॉल इट सेल्स मतलब जो सेल्स होते हैं सेल्स के अंदर की सनर्चनाओं को देखने के लिए हम लोग लाइट माइक्रोस्कोप का यूज कहीं करते हैं अब देखो हम लाइट माइक्रोस्कोप का कहां पर यूज करेंगा है सेल्स के और सेल सेल्स कुंटर्च है हम लोग कोशी का विज्ञान के रूप में बी इसको जाना जाता है कि आखिरकार microscope की सहाता से हम किसी भी sales structures के organization को देखते हैं तो इसको हम लोग cytology यानि कोशिका बिज्ञान के रूप में जानते हैं अब भाईया कोशिका बिज्ञान के रूप में हम क्या क्या जानते हैं तो कोशिका बिज्ञान के रूप में हम यही जानते हैं भाईया कि हमार च्छाना पड़ता है हमारे light microscope से सहीज दिखाएगा नहीं किसी चिशी दिखाएंगा नहीं किपाएंघ्ण के लिए जेल के अंदर उसको अच्छे से अच्छा क्या अच्छे से अच्छा वाइंड करने के लिए हमको इलेक्टानbasis को पहिं जुरूत पड़ेगी हम नारौर्मली कहीं देखना पड़ेगा थो मि कसके सकते हैं । और जो साइटो प्लाज्मिक स्टॉक्टर से उनको अच्छे तरीके से देख सकते हैं यह चीज़ आप याद रखिएगा अब बोलता है कि जो हमारे पास विवलेंथ होने चाहिए किसके इलेक्ट्रान बीम के क्या इलेक्ट्रान बीम के जो विवलेंथ होनी चाहिए वो इसकी तुलना में क्या कितना 10,000 बोल रहा है यहां पर 116 किहरें रही हजार या इक लाख टाइम कम हुता है यह लाइन आप याद रखना जो सिध्धान रही होती है कि हमारे पास पूरा जो light microscope होता है वो electron microscope की तुलना में ठेक काफी कम structures को detail कर पाता है यानि कह सकते हो कि हमारे पास जो electron microscope होगा वो light microscope से लगबग लगबग एक हजार गुना अबजेक्ट को विभेद करके अंदर जा सकती है और उसको सही तरीके से दिखा सकती है यानि हम कभी भी लगबग लगबग जो हमारे पास electron microscope होगा हम electron microscope के लगबग लगबग जहां 0.2 nanometer के साइज को भी हम देख सकते हैं यह हमको कभी भी light microscope से नहीं मिलेगा यह कब मिलेगा जब हमारे पास electron microscope होगा तो वो हमको दिखाई देगा मतलब हम कह सकते हैं कि ऐसी कोई दिवार होगी क्या ऐसी कोई दिवार होगी यहां से कोई light जा रहे होगी तो जो हमारे पास light होगा light microscope काम कर रहा होगा उसकी जो magnify समता होगी वो एक दिवार तक होगी लेकिन अगले 100 मतलब 1000 कितना यहां बोल रहा है 1000 टाइमस अंदर जाने के लिए हमको electron beam की जुरत परती है और वो beam हमको कहा मिलेगा electron microscope के अंदर मिलेगा इतना topic आपको देरे देरे समझ में आया होगा आप देखो यह जो structure दिख रहा है आपको दिखने ही रहा होगा कोई डाउट नहीं आपको structure अभी दिख जाएगा ठीक तोड़ा सा light हम लोग कम कर लेते हैं आपको structure आई तरीके से दिखने चाहिए ठीक और आपको इस्ट्रक्टर्स दिखने चाहिए आप देख पा रहे हो कि हमारे पास क्या है यह जग यहू वह जयादा यहाँ पर यहाँ पे पहले xc पार्ट था यानि लाइट माइक्रोइस्कोप क्या था लाइट माइक्रोइस्कोप के जो हम इमेजर को फाइन कर रहे थे तो हमारे पास केवल कुछ पार्ट दिखाई दे रहेते उसमें पहला पार्ट हमारे पास क्या था हमारा यहां पे हमारे क्रोमेटीन दिखाई देते थे कुछ पॉइंट में और यहां पे हमारा सेल वाल यानि प्लांट से ले तो सेल वाल दिखाई देगा और केवल निकुलियस दिखाई देता क्या निक microscope से देखते हैं तो किसी भी सेल का केवल हमको out of structures और nucleus दिखाई देगा और कभी-कभी हमको mitochondria दिख जाती है क्योंकि ज़्यादा नंबर में होते हैं ठीक क्या ज्यादा नंबर में होते हैं लेकिन उसी चीज़ को जब से देखते हैं हमारे पास यह फिगर समझाने का मतलब यहीं था कि हम लोग जब कभी light microscope की बात करेंगे तो केवल कुछ ही points को डिल करेंगे लेकिन जब electron microscope की बात होती है तो हमारे पास डिटेल इस्ट्रक्चास आ जाते हैं ओके अप इस चीश को ध्यान देजिएगा पीडियाफ के अंदर आपको यह figure दिया गया है आप अच्छे से बैट के बना लीजिएगा और समझ लिएजिएगा कि points क्या कहना चाह रहा है कोई दिक्कत इसमें नहीं अब देखो यहां पर ह हमारे पास कुछ और points हैं इस points में ज्यादा कुछ है नहीं हमारे पास यहीं देखना है जो हमने अब भी देखा figure के अंदर क्या हमने अब भी figure के अंदर देखा कि हमारे पास जो हमारा light microscope होता है उसके लिए light लाइट माइक्रोइस्कोप होगा क्या होगा लाइट माइक्रोइस्कोप होगा तो उस लाइट माइक्रोइस्कोप के लिए क्या पड़ेगा हमको लाइट की जुरत पड़ेगी हमको लाइट की जुरत कहीं पड़ेगी तो में चीज है कि लाइट माइक्रोइस्कोप के लिए ह आती है हमको लगता है जहां तक मैंने प्रेटिकल किया है जादर जो डिटेलिंग नजर आती है वह हमारे पास यहां पर आर्टिफीशल लाइट में आती है क्योंकि हम वहां पर लाइट को घटा बढ़ा सकते हैं अपने सुगदा के अनुसार सनलाइट आ रहा है उतना ही आए ऑपर साहिब लगा देंगे और लगाने के बाद हमारे जो ऑपजेक्ट अब्चलो अबसा मेगनिफाई इमेज्जेज मेंगन्य तरीकों कि यह जँब उसको उपर कि उस्केसल प्रोजेक्टर लेंग अविजबल कर पाते हैं अपने आई पीसेस के अंदर ठीक यह चीज आपने सही तरीके से देखा होगा मतलब यह इस पॉइंट्स में हमको यहीं दिल करना था कि हमारे पास जो सकती है या फिर हम लोग अर्टिफिसल लाइट को यूज करें और यहां पे तीन टाइप के लेंसे से पहले होते हैं और दूसरा हमारे पास एक फोकल लेंस होगा और एक पार हमारे पास आई पीसेस होती हैं और तीनों की सायता से हम लोग किसी भी इमेजर को सही तरीके से दे में पास की आखिरकार डेर सारे आपने देखा होगा कि आपके वक्स में अलब के लाइन्द लखे लिए के लिए हम लोग नुक्स को यूज करते हैं मैगनि फिक irm कर करने के लिए यहां पर देखेंगे तो कभी-कभी आपको लिखाओगा यहां पर 15x कभी लिखाओगा 10x कभी लिखाओगा 25x कभी 35x ऐसा करके कुछ x लिखाओगा इसका मतलब क्या है कि हम लोग इतने टाइम्स उसको इंक्रीज करा सकते हैं यानि वह जो वस्तु है वह जो अब्जेक्ट है हम लोग उतना बड़ा उतने टाइम्स बड़ा उसको देख सकते हैं यानि 10x की बात कर रहा है तो यहां पर 100 गुुना इसके बारे में न बने और यहां पर कपती है कि माइक्रोसकोब हम लोग उसको stanning करते हैं यानि अभी रंजित करेंगे अलग-अलग कलर की सायता से क्या करेंगे स्कोलर करते हैं ताकि कि जब रंगीन हो जाएगा तो हमारे पास सही तरीके से और detailing आएगी हम लोग और सही तरीके से उसको देख पाएंगे यह आप ध्याँ रखिएगा तो यह बाकी चिजशे वही है कि मतला हमको क्या करना पढ़ेगा यदि हम लोगो पढ़नी है क्या साइटो sticking ऑलागी है तो हमको साइटो कमेस्टी पढ़ना पढ़ेगा यानि यहाँ पे अलग-अलग पिक्चर्स को देखने के लिए अलग-अलग कलर यूज होते हैं हम आगे किसी वीडियो में आपको डिडिल करेंगे आपको किस किस कलर के लिए यानि माइट्रो कॉंड्रिया को दे आपको कलर करना है तो कौन सा केमिकल लेना पड़ेगा वो पढ़ते हैं साइटो कमिस्टिक टर्क ठीक यह दिए आपको करना कैमिकल लेंगे और आपको साइटो कलर करना तो किसके लिए अलग-अलग कार्द होती जैसे एक ही कलर से हम दो और्गनेस को रंग दे सेम तो हमको पता नहीं चल पाएगा कि यह और्गनेस कौन सा था वो और्गनेस कौन सा था इसलिए हमको अलग अलग कलर की ज़रुवत पड़ती हैं ताकि हम सही तरह कि इसको देख पाएं यह चाहिए आप ध्यान दिचेगा ठीक पहले बेसिक बातों से स्टाट करेंगे यह जो आपको फिगर दिखाई दे रहा है यह फिगर हमारे पास है लाइट माइक्रो इसको यह हमारे लैब में था भी हम लोग जब यह सिकर रहे थे तो वहां पर यह दिखाया गया था यह आपके पास लेप्ट आफ है मतलब इसके लगा है यहां पर दिखाई देरहे हैं यहां पर एक लेंस यहां लगा है और इसके अनदर एक लगा हुआ हुआ जगा होगा थे हम सब्सक्राइब यहां पे दिखाया घ्यारा यहां पर सस्ट्रम इसके लिए लेकिन यहां पर आपके सकते हो कि इसके अंदर से उपर हमलों लाइट क्या देंगे लाइट सोरसे देंगे क्या देंगे लाइट सोॉस इसलिए कि ताकि हम लोग उपर से अपजेक्ट को सहीतरीके सटिफाइए कर सके यह इसे होगी यह पास चूटायइस कोड़ए देखा वह नसमें अंधता है यसा लाइट दिया उपर तो इसके अंदर और वह ने बोला लगा होगा क्या लगा क्याल हो यहां पे सिस्टम होगा ना क्या लगा होगा यहांपे हमको देखो यहांughter हमारा अब्जेक्ट होगा नुमोने कही सकते हो dal। को नमूना यह जो आपको मैंने कलर कर दिया है ह्मने क्या देख यहां पर नमूना रखा गया है तो आ यहां सबाइब जैसे पर पढ़ेगा इस कर अब कर यहां है ऐऊ-ब दीनonst Craig पड़ेगा बात इतना पक्का है जैसे अब्जक्टु लेंस पड़ेगा इधर प्रोजेक्टर लेंस होता है क्या होता है ठीक क्या लोग करते हैं और यह प्रोजेक्टर लेंस की सहायता से हम लोग अब हमारे पास प्रोजेक्टर लेंस होता है उसके नीचे लगा दियता है क्या उसके नीचे लगा देते हैं वपल और पूर जो इसके अंदर मतलब मतलब मैं जो भी घटनाएं हो रही है उस गटनाओ को मरा क्या करता है जितने भी images होते हैं उसको capturing system यानि पूरी जो capture systems होती है तिया computer system कह सकते हो capturing system जो भी इस्तमाल कर रहे हैं computer यूज कर रहे हैं laptop यूज कर रहे हैं mobile phone यूज कर रहे हैं जो भी यूज कर रहे हैं हम लोग उसमें सही तरीके से उसको देख पाते हैं और वहां से display monitor के अंदर डा सक होते हैं यानि कहने का मतलब है कि सबसे पहले सोलाइट पढ़ेगी वह यहां पर हमको लाइट देखने के मिले अब यहां पर लाईट आप कहा जाएगी बहिया condenser lens के अंदर जाएगी अब जो condenser lens के अंदर आएगी तो यह specially नीचे की ओर जाएगी क्या नीचे की ओर जाएगी ठीक अब यह condenser lens यह जो condenser lens दिखाई दे रहा है पहले इसको मिटा ले आपको portrait ठीक यहां पर क्या निश्यायी हमारे पास हमारे पास historical सब्सक्राइब ज antibiotá Tre Straight की तरफ पर अप्जोक्ति लेंज की तरफ अप्जोप्टियु लेंज थे हम्ma operate देख देते हैं अब इस ठीक निचे यहां पर आपको कैंमरा लंगा होगा क्या होगा इमेज को प्रोसेसिंग कर देगा यहां पे system में यह इसको computer system में देगा और हमारे पास display में System को सब्घ मैं को सही तरीक सकते हैं ऐसा कुस इस्ट्रक्टरस होते हैं sa website at哇 a statewide बारे में यह आप सिंपल चीज औरिए और देखें आप इस वाले को देखें होंगे नारमधी तरीके से देखना इसको बोलते हैं फ्रोजक्टर लेंस होता है याँ उपार ऊपर जो हमारे पास ऐसे दिखते हैं जो होता है उसको ऑफ्रोक्रों पर उपर उठाव कर रहे हैं और इसके अंदर क्या करेंगे पूरा पूरा पूरे लिस्ट स्ठेवाइब सेंपल बिए सेंपल लिये स्लाइड लिया इसके अंदर डालतेंगे और थीक इसके नीचे यहां पर लगाऊता है कंडैंसे कंडैंसर लेन्स लगाऊता है और लोग नीचे क्यों eng Chelsea इसमें नीचे किसे हम क्या केते हैं light sources देते हैं जब हम लोग नीचे से light sources यहां पर देंगे और यहां पर हमारे पास क्या होगा focusing our systems होती है हम लोग उसको घटा बढ़ा सकते हैं तो यह आपके lab में देखने के मिलेगा लेकिन यह भी lab में देखने के मिलता है लेकिन सब जगह देखने के लिए नहीं मिलता क्या सब जगह यह देखने के लिए मिलता यह किवल laboratory बड़े-बड़े लबोर्ट्रियों में यूज होती है ठीक यह चीज़ आप ध्यान दिजेगा ठीक यहां से होगे भाई यह भी हमने देख लिया अब बात करते हैं यहां पे हमारे पास different different approach के बारे में क्या different different approach के बारे में कि अलग-अलग दृष्टी परने के लिए या फिर कैसकते हो कि यहां पर जीवित को शिकाओं के लागू किया जाता है लेकिन यह लोग लोगечат alarm कर सहाता लेते हैं कि किसी भी लिविंग सेल्स को जानने के लिए यह बात याद रहेगी कि कभी आपको जानकारी लेनी है लिविंग सेल्स के बारे में आपनाइट माइक्रोइस्कूप का यूज नहीं करेंगे वहां पे मर जाएगा काम यानि sales हमारे क्या होंगे वो मर जाएंगे तो आप किसका इसकमल करेंगे phase electron microscope का कि हमारे पाई जो phase contrast microscope होता है वो क्या होता है उसकी जो ruling होती है वो क्या होती है उसके बारे में हमको देखना होगा क्योंकि बेटा यहां पे simple तरीके से क्या है कि जो अलग अलग जो different different use different different speed होती है light की वो हम अलग अलग अर्गनेल्स पे लगा सकते हैं ठीक और अलग अलग compositions में हम लोग light को use कर सकते हैं ताकि हमको अलग अलग phase की बात करा अलग अलग phase phase contrast मोलते हैं phase contrast के रूप में हम लोग यूज करते हैं उसको ताकि हम लोग सही तरीके से light को traveling जो positions हैं उनको हम लोग यूज कर पाएं और अच्छे तरीके से देख पाएं क्योंकि देखो सेल के अंदर क्या सेल के अंदर पूरी जो lights होती है वो किस speed से जा रही है उसे इस पीर से हमारा अंदर की जो material है वो visible हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे वो कौन डिल कर आएगा हमारा सेल के अंदर light जा रहा है जो वहीं बताएगा कि हमारा सेल के अंदर जो structure से अब ध्यान देना यहां पर कभी कभी क्या होता है कि जो हमारे पूरे systems बना जते हैं कभी औल्टे मराते हैं कभी सिधे बना जते हैं यानने हम लोग देखें लैब के अंदर ध्यान देना अभी तुमको दिखा रहा हूं जैसे यह सिस्टम उपर की और था यहां पे प्रोजक्शन लेंस था और प्रजक्टर लेंज था वह उपर की ओर था लेकिन यहां पर जो प्रजक्टर लेंस लगाया है वह कहां नीचे क्यों लगाया गया है यानि हम लोग इधर से देखेंगे और उपर की तरह को समझ में आएगा यानि कई तरीके से कह सकते हो क्या कई तरीके से लोगों ने उल्टे सीधे रूप में इसको यूज करते हैं वह केवल हमारे जो पूरे ऑपरेटिंग सिस्टम्स होते हैं यानि हमारा उपर होता है कभी कभी हम उपर से लाइट लेते हैं और जो नीचे होता है तो इससे डिपेंड नहीं करता कि आप कौन से माइक्रोस्कोप की सहाता से पूरे सिस्टम को देख पा रहे हैं ठीक अब ध्यान दिजेगा आपको देखो यह कुछ इस इस इस्ट्रक्टर मे से पैइस को दिखाएगा यह राइट फिल्ड माईक्रोस्कोफ है क्या यह हमारे पास सक्वर्म के लाइट माईक्रोस्को मैक्रोस्कॉप माईक्रोस्कोफ कें अदर आप मतलब सही तरीके से आप देखो जो हमारे सेल से outright pequ Butter देखाय महीं पर रहे हैं पूरे दूदले दिख् उसको एड़ करने के बाद दिखाई दे रहा है यानि हम लोग नार्मली इस्ट्रक्शर्स देखें दोनों फिगर को ए एन बी को बात करें दोनों में हमको इस्ट्रक्शर्स को डिफाइन नहीं कर पा रहे हैं लेकिन जो हमारा हम लोग वहां पे सेल को काफी तरीके से कर रहें क्या कर रहे हैहां नहीं कर दोनों फिट्रक्रद्स कर रहा है यहां से बताया गया है अब हमारे पास क्या आता है यहां से कुछ इस्पेसली सिस्टम साते हैं यानि कुछ ऐसे डिफिनिसंस आएंगे इसको ध्यान देना बड़ा जरूरी है इसलिए मैंने लाश्ट में रखा था पहले बता था अब यह देना है कि यह कुछ चार-पांच पीपीटी आएंगे आप क्या है यहां पर यहां पर जो री सॉलुशन सोते हैं क्या इसको पता लगाने के लिए किया जाता है यानि यह को सधि करते हैं उसके बात करें अब प्रकास को कम करता है और माध्यम से गुजार देता है प्रकास करता है और बाकी लोगों के क्या करेगा छोड़ देगा कि तुम जाओ तुम्हारा कोई जरुवत नहीं है इसलिए हमारे जो माइक्रोस्कोप होते हैं वहाँ पर बड़ा रूल है कि हमारा कितना लाइट आ रहा है हमको उतना ही कलर का लाइट लेना है है बाकी लाइट को छोड़ देना है क्योंकि जो बाकी लाइट को नहीं छोड़ेंगे वाई साह जो लाइट रुकेगा वहीं कलर हमको कहीं न कहीं वीजूबल होगा यानि कही न कही ऑवशोसर वहां पे हो रहा होगा अब बात करते हैं यहां पे bright field microscope की यानि इसकोपी की आखिरकार यह bright field microscope क्या है यह light process होती है directly throughout हमारे जो पूरे पूरे samples होते हैं उनको सही तरीके से standing जो होती है standing required standing यानि यह है कि जो प्रकास होती है वो सिधे नमूने से उक पूरा धुदला हो जाता है क्या पूरा गुदला हो जाता है और इन धुदले पन कि आउसक्ता to होती है आपको क्या दुदलेपन के जभाव सकता होती है उससे बजने के लिए ठीक हम लोग कह सकते हो कि हम लोग यहां पे ब्राइट फिल माइक्रोस्कोपी की जुरूथ पढ़ती है यानि हम लोग यह डिल करते हैं कि जब लाइट ऑप सीकर्णी किसी भी ट्रीक्णी में का क हाई देगा अब हमारे पास क्या होता है यहां पर यहां पर क्रोमाेटिक हमारे पास कि बात इनकी बात करें हैं उनको डिफ्रेंट यह नहीं ही लेंस से गुजरने वाले जो अलग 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 प्रकास की देशंड़ा सब्सक्राइब हूत है तके हैं दरुप्त ti हैं कि वेव हैं उनके कड यह इसके बान देना ऊद है इसके बाद नमूने पर के या हमको condenser lens लगा जाता है अब बात करते हैं हमारे पास contrast क्या होते हैं इनके बारे में बात करें contrast की बात करें तो यहां पर यह सफेद हुआ काले रंग के बीच में इस पेसली हमारे पास जो क्या कर रहा है यहां पर दिखाता है नहीं एक धलान दिखाता है कहां पर वाइट और ब्लैक कलर के बीच में और यह more contrast के फॉर्म में दिखाई देगा ठीक और यहां पर कुछ हमारे पास आता है तो यह आप पूरा देख लेना यह हम आपको छोड़ होगा उतना डिटेल हम कर सकते हैं ठीक और बाकी जो सिस्टम से आप एक बार देख लो समय आपको समझ में आएगा अब यह क्या है यह प्राइमरी लेंस होते हैं किसको इमेज़ेश को सही तरी के से मेगनिफाई करने के लिए ठीक और स्वेज कंट्रास माइक्रोस्कूपी क्या है इस जो आल डिटेलिंग के लिए होता है काफी अच्छा डिटा और मतफसरी डिटाल लें डिटेल्स के लिए हम लोग कहीं न कहीं वेवलेंद को चेंज करते हैं तो हमारा जो पूरा अबजेक्ट होता है उसकी काफी अच्छी डिटेलिंग आ जाती है ठीक हम लोग तो अब देखो यहां पे विववलेंट के बारे में आप जानी हो और कुछ था नहीं ये बेसिक चीजे हैं आप इसको सही टरीके से पढ़ लिजेगा क्या? इसको सभी तरीका से पढ़ लीजेगा ताकि यह ऐसे लोग यहने हमने सिंपल जो हमारा माइक्रोस्कोप था हमने उसको बता दिया कि क्या-क्या होता है यह आपके जानकारी के लिए था हमारे इंपॉर्टेंट के कोई चीज़े नहीं है तो आप इसको सही तरीके से पढ़के कापी में जुतना भी नोट करना होगा क्या-क्या इसमें इंपोर्टेंट आपको लग रहा है आप अच्छे तरीके से नोट कर लिजएगा अलग से वैसे मैंने पीपीटी आपको दे दिया है मिलते हैं कल वाले क्लास में अलेक्टरन माइक्रोस्कोप को लेके तब तक के लिए जैहिन